हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Gadgets Duniya में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन्स जो कि आते हैं अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि स्मार्टफोन इंडस्ट्री में आए दिन नए फ़ोन लॉन्च होते जा रहे हैं और ख़ास बात यह है कि आपको अब हर बजट के स्मार्टफोन आराम से मिल जाएंगे। बाज़ार में लो बजट से लेकर आपको मिड और हाई बजट रेंज तक कई सारे स्मार्टफोन्स के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ऐसे में अगर आप एक नया स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं या बाय करने जा रहे हैं तो क्यों ना लेटेस्ट स्मार्टफोन ही ख़रीदा जाए। तो यहाँ हम आप लोग के ही लिए एक वीडियो में कॉम्बाइन करके बेस्ट फाइव स्मार्टफोन्स को रखा है जो कि अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुए हैं। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा because इस वीडियो में हमने बात करें हैं उन सभी स्मार्टफोन्स के बारे में डिटेल से, स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स को लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ ही बगल में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप हमारे न्यू अपडेट्स को मिस ना कर पाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो स्मार्टफोन है हमारी लिस्ट का वो है वीवो वी ट्वेंटी, जो अभी रिसेंटली ही ट्वेंटी ट्वेंटी वन में लॉन्च हुआ है। बात करें अगर इस फ़ोन की कीमत की तो इसकी कीमत आपको twenty four thousand thousand nine hundred ninety rupees देखने को मिल जाएगी। और सबसे अगर बात करें इस फ़ोन के कैमरा स्पेसिफिकेशंस की तो इसमें आपको सिक्सटी मेगापिक्सल के साथ ट्रिपल रियर कैम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि एक super wide angle night mode और एक सुपर नाइट मोड फीचर से लैस होगा। एंड साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको फ्रंट के तौर पर 44 मेगापिक्सल का एक बढ़िया दमदार कैमरा देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर बात करें पावर सपोर्ट के लिए इसकी बैटरी की तो इसमें आपको चार हज़ार एम एच की एक बढ़िया बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगी। साथ ही फ़ोन में आपको 6.44 इंचेस का एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। और गेमिंग के लिए अगर बात करें सबसे इंपॉर्टेंट इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 730 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अब बात बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड स्मार्टफोन की तरफ। तो दोस्तों सेकंड स्मार्टफोन हमारी लिस्ट का Xiaomi का Mi 10i। अगर बात करें इस फ़ोन की कीमत की तो इसकी कीमत है twenty three thousand nine hundred ninety nine rupees. इसमें आपको आठ जी बी का रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। साथ ही इस स्मार्टफोन की जो खासियत है वो ये है कि इसमें आपको वन जीरो एट मेगापिक्सल का एक क्वाड रियर कैम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। मतलब आपको इसमें बहुत ही अच्छा कैमरा देखने को मिलेगा। एंड अगर बात करें इसके डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.67 इंचेस का एक full H D plus dot display देखने को मिल जाएगा, जो कि one twenty hertz refresh rate के साथ होगा। एंड इसमें भी गेमिंग के लिए आपको बहुत ही अच्छा खासा प्रोसेसर सात सौ पचास जी देखने को मिल जाएगा स्नैपड्रैगन का। और पावर बैकअप के लिए इसमें बात करें तो इसमें आपको 33 वाट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ अड़तालीस सौ बीस एम एच की बढ़िया बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगी। साथ ही अगर बढ़े हमारी लिस्ट की नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ, जो कि है इस लिस्ट का थर्ड स्मार्टफोन, दोस्तों वो है सैमसंग गैलेक्सी एफ सिक्सटी टू। अगर बात करें इस स्मार्टफोन की कीमत की तो इस स्मार्टफोन की कीमत है twenty three thousand nine hundred ninety nine rupees. So दोस्तों अगर बात करें इस स्मार्टफोन की लॉन्चिंग को लेकर तो अभी रिसेंटली ही इस स्मार्टफोन को सैमसंग ने इंडिया मार्केट में लॉन्च किया है। इस स्मार्टफोन में आपको 6.7 इंचेस का एक full HD plus display, phone में आपको फोटोग्राफी के लिए क्वाड रियर कैम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एंड इसमें जो इसका प्राइमरी सेंसर है वो 64 मेगापिक्सल का होगा, जबकि आपको फ्रंट में सेल्फी के लिए इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा। साथ ही अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो सेम जैसा सैमसंग इंडिया में यूज़ करता है एक्सिनोस का प्रोसेसर, तो वही प्रोसेसर एक्सिनोस का 9825 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। एंड इस स्मार्टफोन में जो इसकी खास बात है बैटरी सपोर्ट, इस स्मार्टफोन में आपको सात हज़ार एम एच का बैटरी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, सात हज़ार एम एच का इसमें आपको बैटरी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सो अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन है रियलमी का एक्स सेवन फाइव जी। अगर बात करें इस फ़ोन के प्राइस की तो इसकी प्राइस है nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees. अभी रियलमी ने रिसेंटली ही इस स्मार्टफोन को एक्स सेवन सीरीज़ के तहत लॉन्च किया है। इसमें भी आपको 64 मेगापिक्सल का एक रियर कैम सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। वहीं डिस्प्ले में आपको 6.5 इंचेस की एक बढ़िया डिस्प्ले जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले होगी। एंड गेमिंग के लिए इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी का 800U प्रोसेसर देखने को मिलेगा। फ़ोन में पावर बैकअप के लिए इसमें आपको तिरालीस सौ दस एम एच की बैटरी मिलेगी जो कि 50 वाट तक की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगी। सो दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के लास्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो दोस्तों लास्ट स्मार्टफोन है Xiaomi का Note 10 Pro Max। अगर बात करें इस फ़ोन की प्राइस की तो इसकी प्राइस है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। अभी रिसेंटली ही इस स्मार्टफोन को Xiaomi ने भी लॉन्च किया है और इस स्मार्टफोन में आपको आठ जी बी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। साथ ही इस स्मार्टफोन में भी आपको वन ज़ीरो एट मेगापिक्सल का सेम कैमरा देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों इसमें आपको 20 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। वहीं गेमिंग प्रोसेसर के लिए इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सात सौ बत्तीस जी प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। एंड इसमें भी आपको 6.67 इंचेस की एक super AMOLED full H D plus display देखने को मिलेगी। सो दोस्तों ये रहे कुछ स्मार्टफोन्स जो अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुए हैं अंडर 25,000। सो अगर आप 25,000 तक के बजट में कोई अच्छा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं जो कि अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुआ हो, मॉडर्न हो, सो दोस्तों आप इनमें से किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिए लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए bye and thanks for watching the video.